सो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। सो आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है कि क्या पीक आ चुका है? जी हाँ, Dehradun में क्या रियल एस्टेट का पीक आ चुका है? जितनी कीमतें बढ़नी थी क्या वो बढ़ चुकी हैं? चलिए इसी चीज़ पे विश्लेषण करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं कि पिछले एक साल से Dehradun के ज़मीनों के रेट, मकानों के रेट लगभग 40% तक इंक्रीज हो चुके हैं। और जो ज़मीनें पहले आपको सिर्फ 10 लाख में मिल जाती थी 100 गज, वही ज़मीन आज की डेट पे लगभग 16 से 17 लाख पर गज पर प्रति 100 गज हो रखी है। सो इतनी ज़्यादा अगर रियल एस्टेट में कोई चीज़ का अगर होता है, अगर इंक्रीमेंट होता है तो वो अच्छा नहीं माना जाता, उसको एज अ बबल ही हम मान के चल सकते हैं। पर ये हो क्यों रहा है और क्या ये सिर्फ Dehradun शहर में हो रहा है? चलिए जानने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, 2 साल पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने Dehradun के अलग-अलग हिस्सों में क्या-क्या रेट चल रहा है उसकी एक वीडियो बनाई थी और डिस्क्रिप्शन में आप उस वीडियो का लिंक देख सकते हैं। लेकिन उस 2 साल के बाद से जितनी तेजी से ज़मीनों के रेट बढ़े हैं वह वाकई हैरान करने वाला है। यानी कि जहाँ पे मैंने 7,000 प्रति गज का रेट बताया है, वहाँ पे अब इस वक्त लगभग 12,000 प्रति गज से लेकर 14,000 प्रति गज तक हो चुका है। और जहाँ पर मैंने 15,000 प्रति गज का रेट बताया था, वहाँ पर अराउंड पच्चीस से मतलब 22 से लेकर के 25,000 प्रति गज तक का रेट हो चुका है। सो कह सकते हैं कि लगभग डबल के बराबर इतना ज़्यादा रेट बढ़ चुका है। सो अब क्या ये निरंतर बढ़ रहा है और बढ़ रहा है तो कितनी तेजी से बढ़ रहा है, वो हम इस बार इस वीडियो के माध्यम से जानने की कोशिश करेंगे। सो जो कि मैं पिछले एक साल से एनालाइज कर रहा हूँ Dehradun में जो प्रॉपर्टी के दाम हैं उनको, सो मैंने ये रियलाइज किया कि पिछले छः महीनों से ये जो दाम का बढ़ने का जो सिलसिला चल रहा था, जो 2 साल से चल रहा था, वो एकदम से थम सा गया है और अब जो प्रॉपर्टीज के जो रेट हैं वो इतनी तेजी से नहीं बढ़ रहे हैं जितनी तेजी से पहले बढ़ रहे थे। सो मुझे लगता है कि जो पीक है वो लगभग आ चुका है Dehradun में दोस्तों। और अब इसके बाद से जो अभी अगर कोई इस इस दौरान अगर इन्वेस्टर के तौर पर अगर कोई ज़मीनों को इन्वेस्ट करना चाह रहा है Dehradun में, तो उसके लिए उतना ग्रोथ उसको नहीं मिलेगा जो अगर वो 2 साल पहले अगर इन्वेस्ट करता तो वो मिलता। हाँ, जो रहने वाले लोग हैं उनको तो अब आ, कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात से, आ, रेट बढ़े या घटे, क्योंकि उन्होंने तो वहाँ पर रहना है। लेकिन हाँ, उनके लिए भी एक दिक्कत वाली बात है कि पहले जो चीज़ वो 100 गज का अगर प्लॉट ले सकते थे, आज वो 80 गज का ही प्लॉट ले पाएँगे या 65 गज का ही प्लॉट ले पाएँगे। और अब Dehradun उस उस दौर पे गुजर रहा है, उस दौर की तरफ जा रहा है, उस महँगाई की तरफ यहाँ पे ज़मीनें हो चुकी हैं कि अब लोग गज से सौ गज, पैंसठ गज, तीस और सत्तर गज, इस तरह का जो साइज है वो मांग रहे हैं, वो डिमांड कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि जमीनों के दाम इतने महंगे हो गए, बीस हजार प्रति गज तो आज की डेट पे एक नॉर्मल सी जमीन हो गई है, जो जहाँ पे एटलीस्ट आसपास जो है बसावट है, शहरी बसावट है, लोग हैं, मार्केट है पास में। और जो बिल्कुल ही जंगल वाली जमीनें हैं वो अब दस से बारह हजार प्रति गज का रेट लगा रखा है। और कई लोग ले भी रहे हैं, जो मजबूरी में रहना चाहते हैं वो रह रहे हैं, ठीक है, इस आस में कि शायद जिस तरह से अभी तक बढ़ोतरी हो रही है जमीनों में उस तरह से उनकी भी हो जाएगी। <clears throat> खैर जो जमीनों का जो कंसेप्ट होता है वो बढ़ोतरी तो होनी ही है कभी ना कभी, देखिए, लेकिन उस तेजी से होएगी ऐसा मुझे लगता नहीं है कि जो तेजी दो साल में आई है ना, उस तेजी से अब जमीनों के दाम नहीं बढ़ेंगे, ठीक है। और अगर आप बढ़ाते भी हो ना जमीनों के दाम, तो उसके खरीदार आपको नहीं मिलेंगे। देखिए बढ़ाने के लिए तो बढ़ा दो, है ना, आप आज जमीन खरीदो, दो दिन बाद आप बोल दो कि भाई हाँ मैंने सत्ताईस हजार प्रति गज में खरीदी, आज बत्तीस हजार हो गया रेट। तो इस तरह से अगर आप बढ़ाओगे तो लेने वाला भी ऐसा मूर्ख तो है नहीं, वो भी आ, मेरे को सब्सक्राइब कर रखा है उसने, उसको भी पता है कि भाई रेट क्या क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, है ना। जागरूक आजकल हर कोई है भाई, कोई बंदा तीस लाख रुपए की जमीन ले रहा है तो वो बेवकूफ तो नहीं होगा, उसके पास तीस लाख रुपए हैं तो उसने कुछ कमाए होंगे, है ना, अपनी जिंदगी की वो कमाई लगा रहा है। सो अब हर चीज जो है वो हमारा फूक फूक के हर इंसान ले रहा है। पहले यह था कि पहले जमीनें सस्ती थी तो इंसान अंधाधुन इन्वेस्टमेंट कर ले रहा था, लेकिन अब जमीनें जो है वो इतनी महंगी हो चुकी हैं कि हर एक चीज फूक फूक कर वो रख रहा है। दूसरी बात यह है कि अब थोड़ी सरकार ज़्यादा सख्त भी हो चुकी है ज़मीनों के लेकर के, क्योंकि जिस तरह से अंधा पैसा है इसमें, इस सेक्टर में, और बहुत सारे लोग बाहर के भी आ रहे हैं, सो सरकार ने अब इनके ऊपर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। और आई थिंक आने वाले कुछ सालों में शायद इतनी आसानी से ज़मीन की खरीद फरोख्त नहीं होगी, स्पेशली जो बाहर से आने वाले लोग हैं उनके लिए तो, ठीक है। सो मुझे लगता है कि पीक यहाँ पे आ चुका है, करेक्शन शायद आ जाए आ, आगे चल के, क्योंकि डिमांड अब धीरे धीरे क्या है कम हो रही है और अब लोग अब ढूंढ रहे हैं सस्ती ज़मीनों को। महंगी ज़मीनें तो लोगों की लिमिट से बाहर जा चुकी हैं, तो अब लोग सस्ती ज़मीनों की तरफ जा रहे हैं। लेकिन जो सस्ती ज़मीन है वो इतनी दूर दूर मिल रही है कि लोग पास की ज़मीन ले रहे हैं महंगे दाम में, लेकिन कम ले ले रहे हैं, ठीक है दोस्तों। सो अभी आप थोड़ा सा वेट कीजिए, थोड़ा सा और। अभी देखिए अभी फ्लो चल रहा है, इस चीज़ का फ्लो चल रहा है कि हाँ भाई दम, दाम बढ़ रहे हैं, दाम बढ़ रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है एक साल आप अगर वेट करते हैं तो एक साल में सब चीज़ें कांस्टेंट हो रही हैं, ठीक है, दाम बिल्कुल स्टेबल हो चुके हैं और करेक्शन आने के चांसेस मुझे लगते हैं।
और तब तक पैसा जमा कीजिए आप अपना, है ना? और अच्छा, जितना अगर आपके पास आज 10 लाख है तो 5 लाख और जमा कीजिए एक साल के बाद, है ना? क्या पता 15 लाख में आपको ज़्यादा ज़मीन खरीदने का मौका मिल जाए भाई, अच्छी जगह पे, है ना? मैं तो यही सुझाव दूँगा कि अभी के लिए आप इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। अगर न- आप इन्वेस्टमेंट के तौर पे देख रहे हैं, दाम स्टेबल ही रहेंगे, एक साल बाद भी आपको उतने ही दाम मिलेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा 1-2 हज़ार प्रति गज का आपको चांस मिल, डिफरेंस मिलेगा, वो भी उन जगहों पे जहाँ पे डिमांड अच्छी खासी है, ठीक है? बाकी जगहों में दाम स्टेबल ही रहने वाले हैं। और बस मैं यही कहना चाहता हूँ, आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आगे की वीडियो में लाऊँगा कुछ ऐसी जगहें जहाँ पर आप अच्छा इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, शायद आगे चल के उसमें बहुत अच्छी ग्रोथ आपको मिल सकती है। तब तक के लिए बने रहिए मेरे चैनल के साथ। थोड़ा-थोड़ा कोशिश करूँगा कि जल्दी-जल्दी वीडियो लेके आऊँ। Thank you so much, good bye.